दोस्तों नमस्कार, आज आपका एग्ज़ाम है, उसके लिए ये मोस्ट प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और ये शुरू से लेकर के मैं आखिरी तक आपको बताऊंगा। बिल्कुल आपको ऐसे के ऐसे ही लिखना है, आपके चार पांच अंक कहीं पर भी नहीं जाएंगे। बिल्कुल आप लोगों के लिए इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं लेकर आ चुका हूँ, कक्षा ग्यारहवीं विषय इंग्लिश। आज आपका जो एग्ज़ाम है उसके लिए सभी को बेस्ट ऑफ लक। चलिए स्टार्ट करते हैं इस महत्वपूर्ण प्रश्न को, क्योंकि ये प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आ सकता है। देखिए क्वेश्चन है आपका, write an application for school leaving certificate. तो आपको आंसर में लिखना है। देखिए जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ उसी प्रकार से आप कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर आपको स्टार्ट करना है यहाँ से, to the principal government higher secondary school Bhopal, और वहाँ पर आपको जो भी एप्लीकेशन में नाम दे आप वो एप्लीकेशन लिखेंगे, उसमें नाम स्कूल का वही लिखेंगे जो वहाँ पर दे रखा है। इसके बाद में आपको सब्जेक्ट लिखना है, बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना, to the principal government higher secondary school Bhopal MP. इसके बाद सब्जेक्ट में आपको लिखना है subject and application for S L C. S L C की फुल फॉर्म होती है स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ठीक है, ये एस एल सी की फुल फॉर्म होती है। इसके बाद में प्यारे मित्रों आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, respected sir, I beg to say that I am a students of class eleventh in your school, कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं आपकी कक्षा ग्यारहवीं का छात्र हूँ, ठीक। My father has been transferred Bhopal to Indore, मेरे पिताजी का जो ट्रांसफ़र है वो भोपाल से इंदौर हो गया है, ठीक। So I can not study here alone, इसलिए मैं यहाँ पर अकेले अध्ययन करने में असमर्थ हूँ। So I can not study here alone, kindly grant issue me my school leaving certificate. अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे मेरा स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट प्रदान करने की कृपा करें। उसके बाद में आपको थैंक्स यहाँ पर लिखना है, थैंक्स, और इसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है, यू आर स्टूडेंट्स, ये एक्स वाई जेड की जगह अपना नाम लिखेंगे, फिर लिख देंगे क्लास इलेवेंथ, ठीक है। इस प्रकार से आप ये चार अंक का आपका जो क्वेश्चन है कंप्लीट करेंगे बिल्कुल अच्छे से। मैं एक बार और आपको बता दूं, to the principal government higher secondary school Bhopal MP, subject an application for S L C. Respected sir, I beg to say that I am a student of class eleventh in your school. My father has been transferred Bhopal to Indore, so I can not study here alone. Kindly grant issue me my school leaving certificate. उसके बाद थैंक्स करके आपको अपना नाम लिख देना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।